A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो आज का जो लेक्चर है इसमें हम बात करने वाले हैं प्रेजेंटेशन software के बारे में। इससे पहले हमने काफ़ी सारे लेक्चर डाल दिए हैं, ब्लॉक 1, UNIT 1 और UNIT 2 का। ये है MLII 103 fundamental of information communication and block 1 है और ये यूनिट सेकेंड है। तो देखिए, इससे पहले हमने काफ़ी सारे लेक्चर डाले हैं, उसमें काफ़ी डिटेल में हमने बातें किया है, बट इसमें थोड़ा मतलब हम ब्रीफ बताएंगे क्योंकि देखिए सारी चीज़ जो है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, इतना डेप्थ में आपको क्वेश्चन नहीं आएगा। तो जो क्वेश्चंस जो मतलब इम्पॉर्टेंट है वही चीज़ें मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मतलब समझाने की कोशिश करूँगा। बाकी आप मतलब खुद चाहें तो पढ़ सकते हैं और स्किप करना चाहें भी तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इतना कुछ इम्पॉर्टेंट नहीं है उतना। जो इम्पॉर्टेंट था मैंने आपको डिटेल में बताना है और जो इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है वो ऊपर ऊपर से ब्रीफ में थोड़ा बताते चलेंगे हम। तो प्रेजेंटेशन software, प्रेजेंटेशन आपने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन यूज़ किया होगा कभी ना कभी, आप अपना पीपीटी बनाया होगा आपने अपने कॉलेज के लिए, स्कूल के लिए, अभी बना रहे होंगे, तो हर जगह प्रेजेंटेशन software का जो होता है ना यूज़ होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। Presentation software is a specialised type of graphics. जो प्रेजेंटेशन software जो होता है वो एक स्पेशलाइज्ड टाइप ग्राफिक होता है, जो कि यहाँ पे which is use to exploit effect to move, मतलब इसमें काफ़ी सारे इफ़ेक्ट भी डाला जाता है ताकि uh, जो स्लाइड के रूप में वो मूव करे। M S PowerPoint is presentation tools which helps to create eye catching slides. M S जो पावर पॉइंट है ये मतलब एक प्रेजेंटेशन टूल्स है जो कि एक बहुत ही अच्छा मतलब तरीके से प्रेजेंटेशन क्रिएट करता है, जो कि एक बहुत मतलब सुंदर सा मतलब दिखने में होता है और आपने कई कई बार आपने इसको यूज़ भी किया होगा। अब power point view, power point view में यहाँ पे नॉर्मल व्यू हो जाता है। देखिए Microsoft PowerPoint has 3 main view, एक नॉर्मल व्यू है, एक स्लाइड शॉर्टर है, शॉर्टर व्यू है, एक स्लाइड शो व्यू है। यहाँ पे स्लाइड शॉर्टर व्यू में आपको पेजेस जो है ऐसे मतलब सारे सारे पेजेस आपको एक साथ में ऐसे दिखने लग जाते हैं।
फिर आता है यहाँ पे जो कि है स्लाइड शॉर्टर व्यू, जिसमें जिसमें आप प्रेजेंटेशन देते हैं, मतलब कि पूरा जो screen है वो पूरा ये कवर कर लेता है और वन आफ्टर अनदर इधर उधर से जो पेजेस है, जैसे आपने मतलब उसको एडिट किया होगा उस तरीके से जो पेज है वो आता रहता है वन आफ्टर अनदर, जिसके द्वारा आप प्रेजेंटेशन देते हैं एक्सप्लेन करके विद एग्जांपल। तो ये सारी चीज़ें आपने ऐसे देखा होगा। अब इसमें देखिए क्रिएटिंग प्रेजेंटेशन कैसे होता है, ब्लैंक प्रेजेंटेशन होता है, फिर एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन हो गया, डिज़ाइन टेम्पलेट पहले से उसमें टेम्पलेट का मतलब पहले से एग्जिस्टिंग कुछ डिज़ाइन टेम्पलेट है, उसमें आप अपने इन्फॉर्मेशन या अपने आइडियाज़ को उसमें एनकॉर्पोरेट कर देते हैं। अदर सोर्स में बात करें तो यहाँ पे O O L E that is object link and embedded, modifying visual elements, तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। अब है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट। इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। An electronic spreadsheet is a computer generated soft worksheet. जो इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट होता है वो computer जनरेटेड वर्कशीट होता है, जिसके अंदर आपको number of rows and column देखने को मिलता है to be filled with any set of data, जो कि मतलब बहुत ही अलग अलग प्रकार के सेट ऑफ डेटा से उसमें मतलब फिल्ड होता है। Electronic spreadsheet are useful tool for large tabulated computation and data analysis. तो इसके अंदर आप मतलब इसको यूज़ किया जाता है। They are used in several field, वो कई सारे फील्ड्स में यूज़ होते हैं which which deal in numbers और क्वांटिटेटिव फिगर, जिसमें नंबर और क्वांटिटेटिव फिगर होते हैं। इसके कुछ मेन फंक्शन भी है, जैसे कि ये हेल्प करता है टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा को। फिर यहाँ पे it help in recalculation of data easily. फिर यहाँ पे to perform simple and statistic calculation और भी वेरियस टाइप के यहाँ पे ये परफॉर्मेंस देता है। इसके कुछ फीचर्स हैं जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। एम एस वर्ड में आपने पढ़ा होगा, यहाँ पे देखिए, सॉरी एम एस एक्सेल में, जिसमें एक रो होता है एक कॉलम होता है, और जो यहाँ पे आपको सेल जैसा दिख रहा है इसको हम सेल बोलते हैं। तो इसमें इसकी बात की गई है। अब ग्राफिक की बात करें तो इस पिक्चर को पहले आप लोग देख लें, फिर आपको समझ में आएगा ग्राफिक। तो इस तरीके से जो पिक्चर्स जो लगाए जाते हैं इनको ग्राफिक कहा मतलब बोला जाता है। तो यहाँ पे देखिए Adobe Photoshop software introduce facility for image editing with powerful new features that offer something for every user. मतलब कि जो एडोब फोटोशॉप है उसके अंदर ऐसी ऐसी फैसिलिटी है जो कि इमेज को ऐड करके उसके अंदर कुछ चेंजेस ला के मतलब ऐसे इफेक्ट लेके आते हैं जो कि एक आई कैचिंग मतलब सीन देखने को मिलता है।
With built in vector drawing tool and enhance layer control. मतलब एक अच्छे से फ़ोटोशॉप करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो इस बार एक बार इसको पढ़ लेना आप चाहें तो। फिर उसके बाद है Animation. Animation पे शॉर्ट नोट आ सकता है, तो इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं आप, थोड़ा मतलब डिटेल में ही। An animation is a sequence of image. Animation क्या होता है? एक सीक्वेंस ऑफ इमेज होता है जो कि मतलब आपको दिखता है एक मतलब एक मूवी जैसा दिखता है, बट वो एक तरह से सीक्वेंस ऑफ इमेज होता है। और फ्रेम, या फिर वो फ्रेम भी हो सकता है, which is display over time, जो कि टाइम टू टाइम मतलब वन आफ्टर अनदर वो ऐसे आता है जैसे आपको दिख ऐसा लगता है कि वो सच में वो मतलब कुछ चल रहा है, कैसा ऐसा लग रहा है कोई इंसान उसमें है, पर वो एक्चुअली फ़ोटोज़ होते हैं। Each frame very slightly from the preceding frame, जो हर एक फ्रेम होता है वो एक दूसरे से बिल्कुल ही मतलब स्लाइटली मतलब थोड़ा सा हटके होता है, ताकि मतलब आपको ऐसा भ्रम पैदा कर दे कि वो पिक्चर ना हो के वो मूवी मूविंग मूवी है। Creating the illusion of movement when the frame are viewed in quick session. वो ऐसा मतलब इल्यूजन क्रिएट कर देता है आपके माइंड में, जैसे कि आप एक मतलब आ, आ, एक उसमें मतलब आ, एक क्विक सेशन देख रहे हैं, जैसे कि an exam image can be multi uh, multiple animation have multiple animation that are associated with different roll rollover state. यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो एक इमेज जो होता है उसमें मल्टीपल Animation हो सकता है जो एसोसिएटेड होता है डिफरेंट रोल ओवर स्टेट में। For example adding an animation to the normal roll over state cause the animation to play when the web page is first loaded by a web browser. यहाँ पे adding an animation to another roll roll over state, यहाँ पे बोल रहा है कि जब हम Animation को ऐड करते हैं किसी अदर रोल ओवर स्टेट में तो वो क्या कॉज करता है, animation to play only when the web web user perform the special specific task. जब वेब यूज़र कोई स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है तभी वो प्ले होता है। तो यहाँ पे था ये Animation का, और बाकी इसको आप पढ़ लेना। फिर यहाँ पे है audio video software. Audio video software नाम से आपको पता चल रहा है कि audio video is now available in digital form and played with a computer. वो computer के साथ प्ले किया जा सकता है, डिजिटल फॉर्म में अवेलेबल है। सॉन्ग्स और speech we listen from tape recorder और radio are an analogue form. वो एक तरह से एनालॉग फॉर्म है, बट डिजिटल डिजिटलाइज Digitalization of audio can be done by attaching an audio player to a system through an audio capture. Audio capture के थ्रू हम मतलब उसको प्ले कर सकते हैं और एक तरह से मतलब ऑडियो वीडियो आपको मतलब देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे मल्टी मीडिया ऑथराइज software, ये कुछ खास नहीं है। आ, उसके अलावा चलते हैं नीचे। आ, हाँ, पेंटिंग software, पेंटिंग software भी कुछ खास नहीं है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर आपने ये सब मतलब आपने किया होगा, मतलब यूज़ किया होगा आपने, आपको पता भी होगा इन सब के बारे में। फिर हम चलते हैं जो हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ओ सी आर software, ये भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। आ, इसके अलावा यहाँ पे बस इतना ही था। आ, जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम मार्कअप लैंग्वेज के बारे में यहाँ पे हम स्टडी करेंगे। तो आशा करते हैं जितने इन्फॉर्मेशन आपको दिए हैं, आज जितना भी टॉपिक हमने कवर कराया है वो आपको समझ में आ रहा होगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।